ओम सूर्य देवताय नमः। नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे यूट्यूब के इस चैनल में। दोस्तों, जैसा कि आपको वीडियो में देख रहे होंगे, यह जो पौधा होता है इसको ऊँट कंठारा के नाम से जाना जाता है। दोस्तों, यह जो पौधा होता है ये दो पुष्प वाला होता है, यानी दो कलर के पुष्प वाला पौधा होता है। आज जो मैं आपको दिखा रहा हूँ यह सफ़ेद पुष्प वाला है और यह जो होता है दोस्तों काफ़ी आयुर्वेदिक गुण अपने में रखने वाला होता है। यह आपको नॉर्मल जो है कचड़े में देखने को मिल जाएगा या फिर बंजर पड़ी ज़मीनों में देखने को आसानी से आपको मिल जाएगा। खासकर यह जो पौधा होता है रेगिस्तान का माने जाने वाला पौधा होता है और यह आयुर्वेद की दृष्टि से जो दोस्तों काफ़ी अच्छा पौधा माना जाता है। इसको जो है दोस्तों आयुर्वेद में ऊँट कंटारा के नाम से जाना जाता है और यह जो होता है, आप इसकी अगर पहचान कर लेंगे तो यकीन मानिए दोस्तों कि आप जो है मेडिसिन लेने की आदत अगर आप में है तो मेडिसिन लेने की आदत को आप भूल जाएंगे और हमेशा जो है आयुर्वेदिक ही औषधियों का आप इस्तेमाल करेंगे। तो दोस्तों वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसलिए आपसे निवेदन है कि पूरा देखिएगा।
दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल के नीचे जो लाल रंग का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है उसको दबा के ऑन कर दीजिए। साइड में जो घंटे का बटन दिख रहा है इसको भी दबा करके आप ऑन कर दीजिए, जिससे आपको हमारे नए वीडियो आसानी से मिलते रहेंगे और आप उन वीडियो को जल्दी देख पाएंगे, सबसे पहले देख पाएंगे।
तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं ऊँट कंटारा के कुछ आयुर्वेदिक लाभ के बारे में। दोस्तों पहले मैं आपको इसकी पहचान करवा देता हूं। दोस्तों प्रकृति में ऐसे बहुत सारे आयुर्वेदिक औषधियाँ जो हमारे आइट साइड, हमारे पास आस पास पड़ोस में ही रहती हैं, पर हम हम उनके आयुर्वेदिक गुणों के बारे में नहीं जानते, इसलिए हम उनके आयुर्वेदिक लाभ नहीं ले पाते। दोस्तों हमारा उद्देश्य हमेशा यह रहता है इस चैनल पर कि हम आपको जो है आयुर्वेदिक पौधों की पहचान करवाएँ, जिससे आप उनको उखाड़ें ना, उनको सहेजने का काम करें। दूसरी चीज़ ये है दोस्तों कि आप इन आयुर्वेदिक औषधियों को पहचान करके ही अपने रोगों को दूर कर लें, वो भी किसी साइड इफ़ेक्ट के बगैर। तो दोस्तों आपसे निवेदन है कि यह जो पौधा आप देख रहे हैं अगर आपके आइट साइड में लगा हुआ है तो इसको सहेजने का काम कीजिए, ना कि उखाड़ के फेंकने का काम कीजिए, क्योंकि यह खरपतवार नहीं होता। जब तक हम नहीं जानते किसी आयुर्वेदिक पौधे के बारे में तब तक हमारे दिमाग में सिर्फ एक प्रकार का खरपतवार ही रहता है। पर जब हम इसके आयुर्वेदिक लाभ जान जाते हैं तो यह हमारे इसमें दिव्य औषधियों से कम नहीं मानी जाती। दोस्तों चौंसठ दिव्य औषधियों में से एक औषधि होती है ऊँट कंठारा। ऊँट कंठारा की आप पहचान कर सकते हैं। इसके जो पुष्प होते हैं दोस्तों, इसके पुष्प को आप देखेंगे तो इसके पुष्प जो होते हैं एकदम गोल गोल भांति होते हैं और उनमें से कांटे निकले होते हैं। और इनके पुष्प जो होते हैं एक सफ़ेद रंग का होता है और एक नीले रंग का होता है। सफ़ेद और नीले दोनों ही आयुर्वेद में प्रथम स्थान रखने वाले आयुर्वेदिक पौधे होते हैं। इसकी पत्तियों को अगर आप देखेंगे तो इसकी पत्तियाँ कुछ इस प्रकार दिखती हैं, कटीली कटीली से इसकी पत्तियां दिखेंगी आपको। और दोस्तों इसके पूरे पौधे में कांटे ही कांटे लगे रहते हैं और बहुत ही तीव्र कांटे होते हैं इसके। अगर किसी को लग जाए इसका कांटा तो बहुत देर तक के जलन करता है। तो दोस्तों हम इसके अब आयुर्वेदिक लाभ के बारे में आपको बतलाते हैं। दोस्तों जिन लोगों को पेशाब जो होता है रुक रुक करके आता है, रुक रुक करके आना मतलब उनके पेशाब वाली नली में दर्द सा होना, यह ज़्यादातर जो होता है दोस्तों गर्मी के समय में होता है उन लोगों के साथ में। तो उनको करना क्या है कि इसकी जो जड़ होती है, इसकी जड़ को जो है आपको अच्छी तरीके से एक सिल में घिस लेना है और ज़्यादा नहीं, थोड़ी सी मात्रा, यानी एक जो टीका अपन लगाते हैं उस टीके की मात्रा में जो है एक चम्मच में आपको डाल देना है और उसमें थोड़ा सा पानी डाल करके आपको पी लेना है। और उसके बाद जो है एक गिलास आपको ठंडा पानी ही पीना है। इसके बाद दोस्तों आप देखेंगे कि आज जिन लोगों की रुक रुक करके पेशाब आ रही है या फिर जिनकी पेशाब नली में दिक्कत होती है, सूजन आ जाती है, तो उसको ठीक करने का कार्य यह औषधि करती है। दूसरी चीज़ यह है दोस्तों, जिन लोगों के चेहरे पे दाग पड़ जाती है, यानी जिन लोगों के चेहरे पे सफ़ेद सफ़ेद से स्पॉट पड़ जाते हैं और जो ठीक नहीं होते, अगर आप मेडिसिन लगाते हैं या फिर किसी प्रकार की कोई क्रीम का इस्तेमाल करते हैं तो आपके दाग तो जख्म तो ठीक हो जाता है पर दाग आपका मिटता नहीं है, दाग छोड़ जाता है। तो अगर आप इसके पत्तों से, अगर पत्तों की चटनी बना करके अगर आप लगाते हैं तो आप में दाग भी नहीं होगा और जो घाव है वो भी ठीक हो जाएगा। तो आप इस प्रकार इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। दूसरी चीज़ यह है दोस्तों, जिन लोगों के पिंपल्स हो जाते हैं चेहरे पे, पिंपल्स होने के बाद वो लोग क्या करते हैं, कोई भी नुकीली चीज़ ले लेते हैं और उससे जो है अपने पिंपल्स को फोड़ करके उससे कील निकालते हैं। दोस्तों आपको करना नहीं है ऐसे कील निकालने से, क्योंकि कील से लोहे से अगर आप निकालोगे तो आपको उसका साइड इफेक्ट होगा और दोबारा कील पुनः बनने लग जाएगी। तो उसमें आप इसके कांटों का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके कांटों से आप जो है अपनी कील निकालने का कार्य करते हैं, जिससे कोई किसी प्रकार का कोई आपको साइड इफेक्ट नहीं होगा और आपकी कील जो है दोबारा चेहरे पे नहीं बनेगी। शारीरिक दुर्बलता के लिए भी काफ़ी अच्छी औषधि मानी जाती है दोस्तों ये। शारीरिक दुर्बलता के लिए ऊँट कंठारा इसलिए इसका नाम पड़ा हुआ क्योंकि इसका जो पुष्प होता है वो ऊँट की भांति ही इसका पुष्प जो है ऊपर की तरह होता है और ऊँट जो होता है इसको बड़े चाव से खाता है, क्योंकि ऊँट जो होता है दोस्तों वो सालों साल पानी नहीं पीता, उसके बाद भी जो है इस इस पत्तों को खाने से, इसके पौधे को खाने से वह सालों साल बगैर पानी के भी रह जाता है। और दोस्तों यह जो होता है कि इसके जो जड़ होती है, इसकी जड़ को आप उखाड़ लीजिए और इसके जो जितना पुराना पौधा होगा उतना आयुर्वेदिक गुण इसमें होता है। आपको करना क्या है, पुराना जो है, पुराना सा पुराना उसको जो सूख गया है उसको उखाड़ लेना, उसकी जड़ को जो अच्छी तरीके से सुखा करके, अच्छी तरीके से धुल करके सुखा करके उसका पाउडर बना करके आपको रख लेना है। दोस्तों अब करना क्या है, अब मैं बताता हूँ आपको करना क्या है। जब इसका पाउडर आप बना करके रख लेंगे तो जिन लोगों को स्वप्न दोष की शिकायत रहती है, जिन लोगों को शीघ्र पतन की शिकायत रहती है, या फिर जिन लोगों की शुक्राणु कमज़ोर रहते हैं, या फिर जो लोग ऐसे हैं जो शारीरिक दुर्बलता, समझ रहे होंगे मैं कहना क्या चाह रहा हूँ, शरीर की सभी प्रकार की दुर्बलताओं को दूर करने का यह ऊँट कंठारा काम करता है। प्राचीन दिव्य औषधियों में, मतलब चौंसठ दिव्य औषधियों में इसका नाम जो है सुमार है। काफ़ी सारे ऋषि मुनि, प्राचीन जो ऋषि मुनि होते हैं वो इस औषधियों को अपनी प्रथम श्रेणी में रखते हैं शारीरिक दुर्बलता को दूर करने के लिए। तो आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। आपको इसका पाउडर बना करके रख लेना है और पाउडर बनाने के बाद जो है दोस्तों एक ग्राम की मात्रा में आपको जो है बत्तीस पुड़िया बनानी है। बत्तीस पुड़िया आप बना लेंगे एक एक ग्राम की और हर तीन दिन के अंतराल में आपको जो है एक पुड़िया दूध के साथ में सेवन करना है। दोस्तों, अगर आपने ये सेवन कर लिया तो यकीन मानिए आप एकदम चुस्त एवं तंदुरुस्त हो जाएँगे। सभी प्रकार की शारीरिक कमजोरी आपके शरीर से दूर हो जाएगी और आप जो है दोस्तों एकदम परिपक्व पुरुष बन जाएँगे। तो आप इसका सेवन कीजिए और स्वास्थ्य लाभ लीजिए। जिन जो लोग दुबले पतले रहते हैं उन लोगों के लिए भी काफ़ी अच्छी औषधि मानी जाती है। दुबले पतले लोगों की यह भूख बढ़ाने का काम करती है। इसकी जड़ का काढ़ा बना करके सुबह पीने से जिन लोगों के पेट में अल्सर हो जाते हैं या फिर जिन लोगों के पेट की जो आंतें होती है वो उलझ सी जाती हैं, गैस बनती है, अपच हो जाती है, यानी पेट से रिलेटेड सभी प्रकार की बीमारियों को दूर करने का कार्य ऊँट कंठारा करता है। तो उसमें आपको करना क्या है, इसकी जड़ को ले लेना, जड़ का काढ़ा बनाना है और ज़्यादा मात्रा में सेवन नहीं करना है। आप थोड़ा थोड़ा मात्रा में सेवन कर सकते हैं। एक से दो बूंद जो है इसकी एक गिलास पानी में डाल करके अगर आप सुबह खाली पेट सेवन करते हैं तो यकीन मानिए आपके पेट जो होगा एकदम साफ हो जाएगा और जिन लोगों की आंतों में अगर इन्फेक्शन है तो उनको भी दूर करने का कार्य यह पौधा करता है। तो आप दोस्तों इसको पहचान कर लीजिए और इसके स्वास्थ्य लाभ लीजिए। दोस्तों आशा करता हूँ कि वीडियो आपके लिए काफ़ी पसंद आया होगा। वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल को ऑल कर दीजिएगा, जिससे आपको हमारे और भी आयुर्वेद से रिलेटेड वीडियो मिलते रहेंगे। आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलेंगे किसी और आयुर्वेदिक पौधे और उसके उपचार के साथ में। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। हर हर महादेव।